एक बड़ी अपडेट आपको बता दें छिंदवाड़ा से, जहाँ आज पूरा जोर बीजेपी छिंदवाड़ा में। अगर बात करें पहले चरण के प्रचार की, तो आज आखिरी तीन दिन आज से बचे हुए हैं। प्रधानमंत्री मोदी पिपरिया पहुँचे थे, जहाँ पर उन्होंने छिंदवाड़ा को साधा था, लेकिन वो छिंदवाड़ा नहीं पहुँच पाए। लेकिन अब एक बड़ा मैसेज वहाँ से दिया गया था, मंच पर छिंदवाड़ा उम्मीदवार को खास अहमियत भी दी गई थी। 16 अप्रैल को अमित शाह छिंदवाड़ा दौरे पर रहेंगे, जहाँ एक दिन छिंदवाड़ा में अमित शाह रुकेंगे। खास रणनीति के तहत छिंदवाड़ा में अमित शाह स्टे करेंगे। तो नाथ के गढ़ में अमित शाह एक रोड शो भी करने जा रहे हैं। तो बंटी विवेक साहू को बीजेपी ने छिंदवाड़ा से प्रत्याशी बनाया है। नकुलनाथ छिंदवाड़ा से कांग्रेस के प्रत्याशी हैं। तो बड़ी अपडेट आपको बता दें, नाथ के गढ़ में शाह का दौरा होने वाला है। 16 अप्रैल को छिंदवाड़ा दौरे पर अमित शाह रहेंगे। खासी रणनीति भी छिंदवाड़ा के लिए बीजेपी ने तैयार की है। नाथ के गढ़ में अमित शाह एक रोड शो भी करने जा रहे हैं। और चले अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी अमित हमारे साथ जुड़ गए हैं। अमित, 16 तारीख को बड़ा महत्वपूर्ण दिन छिंदवाड़ा में, लगातार ये कयास लगाए जा रहे थे कि प्रधानमंत्री भी छिंदवाड़ा पहुंचेंगे, लेकिन प्रधानमंत्री ने छिंदवाड़ा ना पहुंचकर नर्मदापुरम से ही छिंदवाड़ा को साध लिया था। लेकिन अब अमित शाह का कार्यक्रम है, क्या कुछ रणनीति तैयार की है? खबर यह है कि अमित शाह वहां पर रुकने भी वाले हैं।
जी दिनेश, मैं आपको बता दूँ कि छिंदवाड़ा को लेकर भारतीय जनता पार्टी प्लानिंग बनाते चली आ रही है, बड़ी प्लानिंग बनाते चली आ रही है। इसी प्लानिंग के आगे बढ़कर अब अमित शाह जी का छिंदवाड़ा दौरा बना है और दौरे में रोड शो छिंदवाड़ा में होगा। रोड शो के बाद वो रात्रि विश्राम छिंदवाड़ा में करेंगे। छिंदवाड़ा को लेकर भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व हो चाहे केंद्रीय नेतृत्व हो, गंभीरता पूर्वक चुनाव में लगा हुआ है, पूरी तरह चुनाव में लगे हुए हैं। प्रदेश के सीनियर कैबिनेट मिनिस्टर जो है कैलाश विजयवर्गीय छिंदवाड़ा में डेरा जमाए हुए हैं। नीचे लेवल की पूरी प्लानिंग, कार्यकर्ता स्तर की प्लानिंग में जुटे हुए हैं। क्या कर सकते हैं छिंदवाड़ा के किले को फतह करने के लिए, क्या आवश्यक चीजें की जा सकती है, कार्यकर्ताओं में कैसे जोश भरा जा सकता है, क्या होगा आगे रणनीति के तहत। इसके बाद अब अमित शाह छिंदवाड़ा आ रहे हैं। निश्चित रूप से छिंदवाड़ा अमित शाह का प्रवास और रात्रि विश्राम छिंदवाड़ा में करने के बड़े सियासी मायने निकाले जा सकते हैं, बड़ा प्रभाव डाल सकता है, कार्यकर्ताओं के मनोबल में वृद्धि हो सकती है, एक बड़ा जोश आ सकता है, आने की उम्मीद हमें दिखाई देती है। अमित शाह 16 तारीख को दोपहर बाद छिंदवाड़ा पहुंचेंगे, 4 बजे छिंदवाड़ा आएँगे, साढ़े चार बजे से रोड शो प्रारंभ होगा जो कि लगभग 2 से 3 घंटे का रोड शो होगा। रोड शो के बाद वो रात्रि विश्राम करेंगे। प्रदेश के बड़े नेता छिंदवाड़ा पहुंच रहे हैं, संगठन से जुड़े हुए बड़े नेता छिंदवाड़ा पहुंच रहे हैं। छिंदवाड़ा के स्थानीय नेताओं के साथ प्रदेश के नेता बैठेंगे, चर्चा करेंगे और बताया जा रहा है कि अंतरखाने से जो खबर निकल के आ रही है कि रात में अमित शाह पूरी जिला भाजपा की कोर कमेटी और प्रदेश के बड़े नेताओं के साथ बैठक करेंगे। क्या आवश्यक रणनीति बनेगी ये तो आने वाले समय ही बताएगा। किस तरह से छिंदवाड़ा को लेकर आने वाले दिनों में जाएंगी भारतीय जनता पार्टी, आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन चुनाव मतदान के ठीक दो दिन पहले अमित शाह का छिंदवाड़ा आना, बड़ा रोड शो करना, रात्रि विश्राम करना सियासी हलकों के लिहाज से महत्वपूर्ण है। छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र के हिसाब से महत्वपूर्ण है, मिशन उनतीस के हिसाब से महत्वपूर्ण है। प्रदेश नेतृत्व लगातार छिंदवाड़ा में फोकस जमाए हुए हैं। बड़े नेता छिंदवाड़ा आते हैं, मुख्यमंत्री छिंदवाड़ा आते हैं, कैबिनेट के मंत्री छिंदवाड़ा आते हैं। इसके बाद अब इस हफ्ते से जो है केंद्रीय नेतृत्व का अभी छिंदवाड़ा आना शुरू हो गया है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा छिंदवाड़ा पहुंचते हैं, अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री जो है वो छिंदवाड़ा पहुंचते हैं। उसके बाद अब अमित शाह छिंदवाड़ा आ रहे हैं। यानी भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह जो है छिंदवाड़ा के किले को लेकर एक तरह से फ्रंट फुट पर अब आ गई है, पूरी तरह एग्रेशन में आ गई है। चुनाव प्रचार को एक अलग दिशा उन्होंने ले गई है। मतदान के अब कुछ ही दिन बचे हैं और छिंदवाड़ा का चुनाव प्रचार जो है।
निश्चित तौर पर छिंदवाड़ा, देखिए इस बार अगर बात करें तो बीजेपी के लिए एक बड़ा टारगेट छिंदवाड़ा बीजेपी लेकर चल रही है और यही वजह है कि पूरी ताकत वहां पर बीजेपी लगा रही है, कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। फिलहाल अमित आप नजर बनाए रखिए, आगे के क्या कुछ कार्यक्रम रहेंगे, क्या तैयारी रहेंगी, वो भी अपडेट हम आपसे लेते रहेंगे। फिलहाल शुक्रिया। इधर आपको बता दें कि छिंदवाड़ा को लेकर लगातार बीजेपी पूरी जोर आजमाइश करे हुए है, क्योंकि छिंदवाड़ा बीजेपी के लिए एक बड़ा टास्क इसलिए बना हुआ है क्योंकि छिंदवाड़ा को कमलनाथ का गढ़ कहा जाता है और एक ऐसा लंबा वक्त रहा है जब कांग्रेस वहां पर कब्जा सीन रही है। एक बार बीजेपी ने वहां पर जीत हासिल की थी, लेकिन कमलनाथ लगातार लंबे समय से वहां से अपने आप पर छिंदवाड़ा पर कांग्रेस की कब्जा करे हुए हैं और यही वजह है कि अब बीजेपी चाहती है कि इस अभेद किले को भेदा जाए। देखिए दो तस्वीरें, पिपरिया में कल प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे और वहां पर उन्होंने एक रैली को संबोधन किया और देखिए तस्वीर, बीजेपी प्रत्याशी विवेक बंटी साहू भी वहां पर मौजूद थे। उन्होंने छिंदवाड़ा को लेकर भी तमाम बातें कही। उन्होंने कहा कि छिंदवाड़ा से भी हमने हमारे युवा साथी विवेक बंटी को प्रत्याशी बनाया है, तो वहां पर भी आपको ध्यान देना है। दरअसल आपको बता दें कि प्रधानमंत्री दौरा पहले ये खबर आ रही थी कि वो भी छिंदवाड़ा पहुंचेंगे, लेकिन चूंकि अब तमाम पूरे देश भर में जिस तरह से लगातार कार्यक्रम है उस व्यस्तता के चलते अमित शाह अब ऐन मौके पर अब कमान संभालने जा रहे हैं। दो दिन का वक्त और बचा है चुनाव प्रचार का और उसके पहले अमित शाह का छिंदवाड़ा पहुंचना निश्चित तौर पर बीजेपी के लिए एक बड़ी संजीवनी का काम करने जा रहा है। लेकिन क्या कुछ रणनीति रहेगी, किस तरह की शाह की रणनीति होने वाली है, ये देखना फिलहाल दिलचस्प होगा।